हाँ जी, नमस्कार, जय हिंद, स्वागत, अभिनंदन आप सभी का RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। देखिए दोस्तों, मैं आदर्श कुमावत एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। वैसे आप सभी को जानकारी है कि हमारी ये 15 मिनट के अंदर 50 क्वेश्चन वाली जो सीरीज है दोस्तों, ये हम लोग कंटिन्यू करते हैं। और वैसे आप सभी को विदित है कि हम लोगों ने वनपाल वनरक्षक के समय भी पढ़ा था और इनमें से बहुत सारे प्रश्न भी पुटअप हुए थे वन लाइनर में, यानी कि फटाफट से फटाफट अंदाज में हम लोग कवर करने वाले हैं। 15 मिनट 50 क्वेश्चन। आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस क्लास के एंड तक जुड़े रहकर ये देखेंगे कि आप कितने प्रश्न सही करते हैं। सेट, रीट, जो भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एलडीसी या वनरक्षक जो भी, ठीक है, तो आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। ये आपका जो भी है इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद में ही है जो इसको देखेंगे, क्योंकि अभी हमारे पास बहुत कम समय इस क्लास के लिए दोस्तों। देखो, लेकिन मैसेज ज़रूर कर सकते हैं अपना नाम और ज़िला लिखकर RAJASTHAN CLASSES के व्हाट्सएप नंबर पर। बाकी आप लोग है इस हिसाब से भी विजिट कर सकते हैं। ओके, और ये आपका टाइम टेबल है, जैसा कि आप टाइम टेबल को भी फॉलो कर सकते हैं और आप सभी को विदित ही है, है ना। चलिए सर, ठीक है, ये भी हो गया। अच्छा, आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बड़े इजी वे से। पहला प्रश्न, वागड़ का चीकू दोस्तों किसे कहा जाता है? तो वागड़ का चीकू आपके तेंदू को कहा जाता है, यानी कि आपने ऑप्शन बी को लॉक कराए, ठीक है। आदिवासियों का हरा सोना किसको किसे कहा जाता है? बोले सर आदिवासियों का हरा सोना तो बांस को कहा जाता है, ठीक है, याद रखना दोस्तों। जंगल की ज्वाला किसे कहा जाता है? जंगल की आग किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है इसको पलाश वन को। मारवाड़ का दोस्तों इसे कहा जाता है रोहिड़े को टीक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखो, पोपाबाई का राज किस किसकी लघु पुस्तिका थी? ये पोपाबाई का राज या ना एक पुस्तिका थी, किसकी थी? जयनारायण व्यास की थी, याद रखिएगा दोस्तों, यानी आपने ऑप्शन सी को लॉक करा है करा है। और इसी के साथ साथ हम लोगों ने एक और पढ़ा था आगी बाण नामक। तो आगी बाण आपका जो है अभी एक प्रश्न भी पूछा गया था वनरक्षक में कि भाई ये किसके द्वारा संचालित था, तो ये आपके जयनारायण व्यास के द्वारा ही संचालित था और मारवाड़ के ये थे। और अगला क्वेश्चन देखो, लिटिल वंडर की उपाधि से श्रेष्ठा सोनी सम्मानित है, जो नृत्य से संबंधित है। कौन से नृत्य की है ये? ये भवाई नृत्य के दोस्तों, आपने ऑप्शन डी को लॉक करा है। अभी आपसे एक और सवाल किया था तारा शर्मा का, तो वो भी भवाई नृत्य से ही संबंधित है। तो ये भवाई नृत्य है ना, एक कैसा है, व्यावसायिक नृत्य है दोस्तों, याद रखना, ठीक है। कई बार आपको नृत्यों से संबंधित भी सवाल पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखो कि नृत्यों के प्रकार से संबंधित, जैसे धर्म से संबंधित है, जाति से संबंधित है, या फिर है जो अपना आ, क्या कहे व्यवसाय से संबंधित है, क्षेत्र से संबंधित है, यूं, ठीक है। तो स्वतंत्रता सेनानी श्री प्रताप सिंह बारहठ की जन्मस्थली दोस्तों कौन सी रही? आप कहेंगे सरोदेपुर रही थी, है ना। आ, नहीं सरोदेपुर, देखिए स्वतंत्रता सेनानी, हाँ उदय उदयपुर ही रही थी, बिल्कुल ऑप्शन ए है जो आपका राइट होगा, यस। और अगला क्वेश्चन देखो, पूछा गया बीकानेर का कौन सा शासक अकबर और जहांगीर दोनों की सेवा में रहा था? तो ये रहा था राव राय सिंह दोस्तों, ठीक है। तो आपने ऑप्शन सी को लॉक करा है और इन, इन्होंने ही है जो जूनागढ़ किले का निर्माण करा था, आपको याद हो तो। और इनको जो है महाराजा की पदवी पदवी किसने दी थी? अकबर ने दी थी, याद रखना दोस्तों, किसने दी थी? अकबर ने, याद रखिएगा। और अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, 1938 में जोधपुर प्रजामंडल का नाम परिवर्तित कर कौन सा राजनीतिक संगठन गठित किया गया? जोधपुर प्रजामंडल का नाम परिवर्तित करके करा गया था मारवाड़ लोक परिषद, यानी कि आपने ऑप्शन ए को लॉक कराए। ये बात है उन्नीस सौ अड़तीस में दोस्तों इसके अध्यक्ष बनाए गए थे रणछोड़ भट्ट को, रणछोड़ दास गट्टानी को बनाया गया था, याद रखना, ठीक है। भट्ट नहीं थे ये, गट्टानी थे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, निम्न में से सिरोही का बालदा जो क्षेत्र है, आपसे यूं भी पूछा जा सकता है बालदा क्षेत्र कहाँ पर है, तो आप कहेंगे कि सर ये सिरोही में है, ठीक है। आ, लेकिन आपसे यूं पूछे कि ये किसके लिए प्रसिद्ध है, तो आप कहेंगे सर टंगस्टन के लिए प्रसिद्ध है। देखिए सिरोही का एक रेवदर नामक स्थान है, ठीक है, वो भी है जो टंगस्टन के लिए प्रसिद्ध है। बाकी टंगस्टन के लिए रेवत पहाड़ी है जो कि आपके डेगाना में है, जालोर में, वो भी प्रसिद्ध है। सॉरी जालोर नाम आ रहा है, नागौर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एपिग्राफी किसके अध्ययन को कहा जाता है? देखिए दोस्तों एपिग्राफी जो है आपका अभी तक सवाल तो ऐसा बना नहीं है, लेकिन याद रखना ये अभिलेखों का अध्ययन एपिग्राफी में होता है, याद रखिएगा। और अगला क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा जा रहा है, तुर्रा कलंगी कहाँ की सर्वाधिक प्रसिद्ध है? तुर्रा कलंगी दोस्तों सबसे अधिक प्रसिद्ध कहाँ की है? इनमें से जो आपको ऑप्शन दिए जा रहे हैं इनमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि चित्तौड़गढ़ होगा, ठीक है। इसके प्रवर्तक की बात करें, दो संत जो थे वो इसके संत पीर थे, वो इसके प्रवर्तक हुए थे, तुर्रा और कलंगी नाम से। अलग अगला क्वेश्चन है, गोडाउन के आवास के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र शोरसेन जो है राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों शोरसेन जो है ये आपका कहाँ पर पड़ता है? बारां में पड़ता है शोरसेन। और गोडावण जैसे कि हम बात करें मरु उद्यान का प्रसिद्ध है, उसके बाद ये इसका है यहाँ पर शोरसेन का भी प्रसिद्ध है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा हम लोग बात करें सौंकलिया का भी प्रसिद्ध है, वहाँ पर भी है वैसे गोडावण। तो तीन जगह राजस्थान में रहते हैं, एक तो आपके कहाँ पर शोरसेन में, ठीक है, मुख्य रूप से कहाँ पर है गोडावण, वो है आपके मरु उद्यान में, उसके बाद शोरसेन, उसके बाद सौंकलिया जो कि अजमेर में है। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखो, सेवाश्रम की स्थापना की बात करें, सेवाश्रम की स्थापना कहाँ की गई? आप कहेंगे सर ऑप्शन सी होगा, डूंगरपुर में की गई सेवाश्रम की स्थापना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हिचकी माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन जरूर है, आ, लेकिन कंफ्यूजन इन ऑप्शन को देखते हुए तो कुछ नहीं है। हिचकी माता के मंदिर की बात करें, ये आपके सनवाड़ में स्थित है और सनवाड़ आपका कहाँ पड़ता है? ये सवाई माधोपुर में पड़ता है। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। कई सारे मैंने कमेंट ये भी देखे थे, एक क्लास में हम लोगों ने ये पढ़ा था हिचकी माता के सर ये जयपुर में भी स्थित है, तो वो है जो आ, मुझे ऐसा कोई ऑथेंटिक सोर्स मिला नहीं है कि जयपुर में भी है या नहीं, लेकिन मैं प्रयास कर, करूंगा कि कहीं पर मिले तो मैं आपको ज़रूर से ज़रूर सूचित करूंगा। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखो, पूछा गया कि मेवाड़ सरदारों की सेना को क्या कहा जाता था? तो जमीयत कहा जाता था, यानी आपका ऑप्शन ए बी हो बी हो जाएगा। अमर बलेना किसको कहा जाता था? जो सम्मान प्रतीक में जो घोड़ा दिया जाता था उसको अमर बलेना कहा जाता था, ठीक है। और रंगड़ या फिर रांगड़ जो है ना, ये एक अपमान सूचक शब्द है। और महसूल की बात करें, महसूल नामक एक कर हुआ करता था हमारे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखो, अनुपोदय ग्रंथ किस साहित्य भाषा में लिखा हुआ? अनुपोदय बोले सर ये जो अनुपोदय है ये जो है आ, किसने लिखा था? महाराजा अनूप सिंह ने लिखा था, संस्कृत में लिखा था दोस्तों, याद रखना। अगला क्वेश्चन पूछा गया, मुसलमान संत अब्दुल्ला पीर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? दोस्तों इस प्रकार से सवाल आपको पूछे गए हैं और पूछे भी जा रहे हैं। तो भगवानपुरा में, ये भगवानपुरा आपके बांसवाड़ा में ये सवाल आपको पूछा गया था पटवार एग्जाम में। ओके, महुआ का वनस्पतिक नाम दोस्तों क्या है ये आपको बताना है। महुआ का महुआ जो है या महुआ है, सॉरी इसका नाम महुआ है, जो आदिवासियों में बड़ा प्रसिद्ध है और इसका वानस्पतिक नाम है मधुका लुंगोफोलिया, ठीक है। और आपसे बात करें ये जो टीकोमेला अंडुलेटा किसका है? बोले सर रोइडा का है, ठीक है, ओके सर। और ब्यूटी या मोनोस्पर्मा ये आपके पलास का है, याद रखिएगा। ओके दोस्तों, चलिए बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि फतेह कुमारी व्यास का संबंध किससे है? तो ये फतेह कुमारी व्यास का संबंध लोक संगीत से है दोस्तों। ये लोक संगीत का हो या लोकगीत का हो एक ही बात है। यहाँ पे बी को हटा दो आप, ऑप्शन ए को कर लो, ठीक है, ए को लॉक करेंगे। और 1950 के दशक में यानी कि 1948 में, ठीक है, इन्होंने रेडियो पर पहली बार प्रस्तुति दी थी। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से पावर पैक जो योजना है ना दोस्तों किससे संबंधित है? सीमेंट उत्पादन की बंद प्रक्रिया से, पैकिंग सामानों को ऊर्जा के द्वारा तैयार करना, या अ व ब दोनों, या फिर दूरस्थ ग्रामीण इलाकों में सौर ऊर्जा से विद्युतीकरण। तो बिल्कुल आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। और अगला क्वेश्चन देखिए, गढ़मोरा नामक प्राचीन स्थल राज्य के किस जिले में स्थित है? गढ़मोरा नामक जो प्राचीन स्थल है दोस्तों राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा करौली, यानी ऑप्शन आपने ए को लॉक करा है। ये हमारा अभी सवाल भी पूछा गया था। और मोरध्वज नामक राजा से संबंधित ये गांव है, बड़ा प्राचीन गांव है और ये श्री भगवान श्री कृष्ण से संबंधित भी गांव माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य में यूरेनियम उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? देखो यूरेनियम की बात करें तो वैसे सीकर में हमारे यहाँ पे यूरेनियम जो है प्लांट्स लगाया जा रहा है। वैसे डूंगरपुर है, अजमेर भी है, बांसवाड़ा भी है, तो यहाँ पे तो आपका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। अगला क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपसे पूछा जा रहा है कि भूरी दोमट मिट्टी किस नदी बेसिन में पाई जाती है? तो दोस्तों भूरी दोमट मिट्टी आपके लूणी, भूरी दोमट मिट्टी, हाँ भूरी दोमट मिट्टी जो है दोस्तों ये आपके इसमें पाई जाती है लूणी बेसिन में, ठीक है। हालांकि खाली जो भूरी मिट्टी है वो आपके कहाँ पर पाई जाती है? वो बनास प्रवाह क्षेत्र में पाई जाती है, ठीक है ना। ओके सर, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखो, राज्य में पहली खनिज नीति कब लागू हुई? ये दोस्तों आपसे कई मरतबा सवाल पूछा गया है और ये जो पहली कब हुई थी उन्नीस सौ अठहत्तर में, और जो अंतिम हुई है हाल ही में जो 2015 में हो रखी है लेटेस्ट वाली। अगला क्वेश्चन, नागौर जिले के मकराना में किस प्रकार का संगमरमर मिलता है? तो दोस्तों यहाँ पर मिलता है कैल्साइटिक प्रकार का, कैल्साइटिक प्रकार का मिलता है, यानी आपने ऑप्शन सी को लॉक करा है। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखिए, कलेश्वर महादेव मंदिर किस जिले में स्थित है जो प्रकृति की नैसर्गिक घटा से परिपूर्ण है या फिर चटा छटा हुआ है, नैसर्गिक प्रकृति से छटा हुआ है कह सकते हैं, ठीक है। तो जोधपुर में तो नहीं है सर, तो सवाई माधोपुर को लॉक कर दो, बस यही होगा आपका राइट आंसर। ओके दोस्तों, ऑप्शन बी को आपने लॉक करा है, कलेश्वर महादेव मंदिर। अगला क्वेश्चन देखिए, कि हाल ही में एक खरब घनपीठ गैस भंडार जो है किस स्थान पर मिले? दोस्तों हाल ही तो नहीं कह सकते, ये आज से एक दो साल पहले का ही मान सकते हैं। उस समय एक खरब घनफीट गैस भंडार जो है इस स्थान पर मिले, जो कि सांचौर जो हो जाएगा आपका बेसिन हो जाएगा, यानी आपने ऑप्शन ए को लॉक करा है, सांचौर नागौर बेसिन। अगला क्वेश्चन देखिए, गेहूं चावल कपास हेतु उपजाऊ मिट्टी जो है ये आपकी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि जलोढ़ और कच्चारी मिट्टी। दोस्तों ऑप्शन ए को लॉक कराया आपने। और जलोढ़ उस साइड में पाई जाती है, जैसे पूर्वी राजस्थान में, याद रखना, ठीक है, पूर्वी राजस्थान में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, आपने ऑप्शन ए को लॉक कराया। राजस्थान की मरु कोकिला कौन सी है दोस्तों? अल्लाह जिलाई बाई को कहा जाता है मरु कोकिला। तो उनका जन्म कहाँ पर हुआ? आप कहेंगे सर बीकानेर में हुआ। आपको सिर्फ यूं याद होना चाहिए मरु कोकिला है कौन, ये मतलब कि हम कह सकते हैं मानसिक योग्यता आपकी यहाँ पर अच्छी होनी चाहिए। पहले हमें ये पता होना चाहिए है कौन वो, तो अल्लाह जिलाई बाई है दोस्तों, बीकानेर में इनका जन्म हुआ था, ये मांड गाई की, याद रखना, ठीक है सर, याद है हम लोगों को। अगला क्वेश्चन बताइए, 22 जून 1908 को चित्तौड़गढ़ में राशमी परगना स्थित मातृकुंडिया नामक स्थान पर कौन सा आंदोलन जो है प्रारंभ हुआ था? तो दोस्तों यहाँ पे जाट आंदोलन प्रारंभ हुआ, यानी ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ये कह रहा है कि राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी कहाँ है? राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी जो है ये कहाँ पर स्थित है? उदयपुर में, बीकानेर में है, जोधपुर में, या फिर इनमें से कहीं नहीं। तो देखिए दोस्तों इसकी स्थापना की बात करें उन्नीस सौ तिरासी में करी। देखो भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी तीनों साथ में ना, ये बीकानेर में आपके ऑप्शन बी ऑप्शन है जो लॉक हो जाएगा। और इसके द्वारा एक जागती जोत नामक जो है, जागती जोत पत्रिका भी है जो इसी के द्वारा चलाई जा रही है, यानी आपने ऑप्शन करा है बी को लॉक। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन, राजस्थान में खंडर हुआ रूठी रानी का महल किस जिले में स्थित है? तो आसान सा सवाल है, मैनाल में है दोस्तों। कहाँ पर है मैनाल? मैनाल आपका कहाँ पर पड़ता है? भीलवाड़ा में पड़ता है, ठीक है। ओके सर, याद रखेंगे हम लोग। और अगला क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा जा रहा है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, राष्ट्रीय पंचायत दिवस जो है ये मनाया जाता है। राष्ट्रीय पंचायत दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है? आप कहेंगे सर ये तो 24 अप्रैल को मनाया जाता है, यानी ऑप्शन बी को लॉक करेंगे। चलिए बहुत बढ़िया। ये राष्ट्रीय पंचायत राज व्यवस्था जो है दोस्तों हम बात करें, जो त्रिस्तरीय जो हमारी, ये अलग हो गया आपका, ठीक है। मैं आपसे बात करूं त्रिस्तरीय, वो है जो हमारी यहाँ पर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ में इसकी शुरुआत होती, मैं आपको कई मरतबा बता चुका हूँ जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में। और अगला क्वेश्चन देखो, हिंदी साहित्य समिति की स्थापना कहाँ पर की गई थी? हिंदी साहित्य समिति की स्थापना दोस्तों ये भरतपुर में की गई, यानी ऑप्शन बी को लॉक करेंगे। 1912 में इसकी स्थापना करी गई, ठीक है। एक युवा महंत थे, युवा महंत थे जिनका नाम था जगन्नाथ अधिकारी दोस्तों, जगन्नाथ अधिकारी उनका नाम था, उनके द्वारा इसकी स्थापना करी गई, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन भी आपकी स्क्रीन पर है। देखो, भारत में पहला परमाणु परीक्षण किस नाम से था? हालांकि हुआ कहाँ पर, आप कहेंगे सर ये पोखरण में हुआ था पहला परमाणु परीक्षण 1974 में हुआ था सर, 18 मई का दिन था सर। और बिल्कुल है जो राइट आंसर हो जाएगा सर बोद्दा इस्माइल। यस, ऑपरेशन शक्ति अंठानवे जो है ये उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुआ था दोस्तों, याद रखना, ये भी मई महीने में ही हुआ था आपका। और ये आपके खेतोलाई, खेतोलाई भी वैसे पोखरण में ही है, याद रखिएगा दोस्तों। ओके, दोनों परीक्षण यही हुए थे। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में अरब सागर के मानसूनी हवाओं की प्रवाह किस ओर होती है? अरब सागर के मानसूनी हवाओं की प्रवाह जो है किस ओर होती है? तो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर होती है। यस, या फिर सर यहाँ पे तो हाँ यही हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर होती है, जिस प्रकार से हमारी अरावली है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, उदयनाथ पर्वत जो है राजस्थान के किस जिले में स्थित है? दोस्तों जल्दी से आंसर बताइए क्या हो जाएगा, बड़ा आसान सा सवाल है। यस सर, ऑप्शन है जो यहाँ पर उदयनाथ पर्वत जो है सर ये हमारे अलवर में स्थित है, यानी ऑप्शन सी को लॉक करेंगे। और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि किस ऋषि की सलाह पर, देखिए दोस्तों किस ऋषि की सलाह पर जो है जैसलमेर दुर्ग की नींव रखी गई थी, जल्दी से आंसर बताइए, फास्ट प्लीज आंसर बताना है जल्दी से। बिल्कुल सर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इंसाल ऋषि हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए को लॉक करेंगे। और किसने रखी थी दोस्तों यहाँ पे? रावल जैसल ने रखी थी, ठीक है, ग्यारह सौ पचपन छप्पन में। ओके दोस्तों याद रखना, अच्छा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन, वीर भारत समाज का संगठन किसके द्वारा किया गया? वीर भारत समाज का संगठन जो है किसके द्वारा किया गया? अगर ऐसा प्रश्न आप लोगों से कर लिया जाता है तो आप क्या करेंगे सर? हम लोग करेंगे दोस्तों, ये हम लोग बात करें कोटा में ना, कोटा में कब करी थी? 1910 में करी थी। ये बात करें कोटा वाली की, वीर भारत समाज का संगठन किसके द्वारा किया गया था? समाज की स्थापना दोस्तों जो है ये विजय सिंह पथिक ने 1910 में करी थी, याद रखिएगा। और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से आंसर बताइए क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौमुहागढ़ किले में हवा मंदिर नाम से अतिथि गृह का निर्माण दोस्तों किसने करवाया था? ये आपसे सवाल किया जा रहा है, बड़ा आसान सा है और राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि माधो सिंह को आपने लॉक करा है, ठीक है। और वैसे चौमुहागढ़ किले की नींव किसने रखी थी? कर्ण सिंह ने रखी थी, याद रखना, चौमुहागढ़ किले का निर्माण कर्ण सिंह ने करवाया था। अगला क्वेश्चन, गर्भावती नदी किस जो है जिले में बहती है? दोस्तों गर्भावती नदी मैंने आपको कई मरतबा बताया कि सवाई जय सिंह ने इसको रोककर जो है मानसागर तालाब बनाया था और उसी मानसागर तालाब के अंदर जो है अभी जयपुर के जल महल बने हुए हैं, यानी कि आपका राइट आंसर हो जाएगा जयपुर दोस्तों। और अगला क्वेश्चन देखो, हरणी महादेव मंदिर किस जिले में स्थित है? हरणी महादेव मंदिर की बात करें तो दोस्तों आपका ये भीलवाड़ा में स्थित है, ठीक है। और अगर हम लोग बात करें यहाँ पर आपको 1835 ईस्वी का ताम्रपत्र भी मिल जाएगा। यहाँ पर प्रतिवर्ष शिवरात्रि को मेला भी पड़ता है हरणी महादेव मंदिर पर, जो कि भीलवाड़ा में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखो, मिट्टी का लाल दिखाई देने का कारण क्या है दोस्तों? मिट्टी का लाल दिखाई देने का जो कारण है वो है लोह कणों का मिश्रण होना, यानी कि आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और अगला क्वेश्चन देखो, अजमेर में जैन शिक्षा सोसाइटी की स्थापना जिस क्रांतिकारी ने करी थी, ये सवाल हमने पहले भी पढ़ा है। तो दोस्तों ये किसके द्वारा करी गई थी? 1907 में करी गई थी। और जैन वर्धमान पाठशाला, जैन शिक्षा सोसाइटी कुछ भी कह सकते हैं, तो अर्जुन लाल सेठी आपका राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ पर खोला गया है ये? जयपुर में। रायन नृत्य दोस्तों किया जाता है किसके द्वारा? जल्दी से फास्ट बताइए। रायन नृत्य किया जाता है पुरुषों के द्वारा। हाँ सर, पुरुषों के द्वारा। ये किसका है? गरासियों का नृत्य है सर। हाँ जी, गरासियों का नृत्य है। दोस्तों याद रखना, पुरुष जो है वो करते हैं महिलाओं का वेश धारण करके, ऐसा हम लोग पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, पुराणों में किस देवी को कुशा क्षेत्र कहा गया है? पुराणों में जो है पुराण है यहाँ पे, ठीक है। पुराणों में किस देवी को कुशा क्षेत्र भी कहा कहा गया है? तो वो दधिमती माता को कहा गया, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। प्रतिहारकालीन यहाँ पर ये मंदिर बना हुआ है और शैली इसमें महामारू जो कि यूज हुई है दोस्तों। दाधीच ब्राह्मणों की कुल देवी है। गोठ मांगलोद जो कि यहाँ पर गोठ मांगलोद में ये मंदिर है दधिमती माता का। अगला क्वेश्चन देखिए, गरासियों की घूमर किसे कहते हैं दोस्तों? तो गरासियों की घूमर आपका वाला नृत्य को कहा जाता है। ये सिरोही का बड़ा प्रसिद्ध है, धीमी गति का नृत्य है, घूमर इनकी इसको कहते हैं। पुरुष और स्त्री दोनों इसमें भाग लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, जल्दी से आंसर फास्ट लास्ट क्वेश्चन है। देखिए, भागीरथ भार्गव की रचना नहीं है, हथेलियों में ब्रह्मांड है, शाही सवारी भी है, मोती की माँ भी है, लेकिन ये ज्ञान समुद्र नहीं है दोस्तों। ज्ञान समुद्र किसकी है? सुंदर दास जी की है, याद रखिएगा, सुंदर दास जी की है, याद रखना। ये अच्छा क्वेश्चन है आपका। और आगे बढ़ते हैं और ये दोस्तों देखिएगा, मैंने जैसा कि आपको बताया, आप यहाँ पर RAJASTHAN CLASSES पर मैसेज भी कर सकते हैं व्हाट्सएप नंबर पर, ताकि आपको ग्रुप में ऐड कर लेंगे, लेकिन अपना नाम और जिला लिखकर मैसेज करेंगे। ओके दोस्तों, ठीक है। और बाकी आप टेलीग्राम को भी सर्च कर सकते हैं, गूगल पर भी हमारी RAJASTHAN CLASSES पर आपको जो पीडीएफ मिलेगी वो भी वहीं पर मिलेगी दोस्तों। वैसे आपको आज जो ये प्रश्न देखने को मिले हैं, इनमें से आपके कितने प्रश्न राइट है आप तो बताएंगे मुझे। अगर आपको कुछ भी ठीक लगा हो तो कमेंट ज़रूर करना और अपने मित्रों को शेयर ज़रूर करना कि सुपरफास्ट क्लास भी हमारी इस प्रकार से होती है RAJASTHAN CLASSES पर। ये आपका टाइम टेबल रहेगा। अभी रात्रि की जो क्लास रहेगी आपकी, और आज शाम का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा राजस्थान के दुर्ग। दोस्तों राजस्थान के दुर्ग हम लोग अच्छे तरीके से पढ़ने वाले, आप सभी जरूर हमारे साथ जुड़िएगा। राजस्थान के दुर्ग जो हम लोग कवर करेंगे। ओके दोस्तों, 9 बजे मिलना है आपको। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद, वंदे मातरम।